जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। दोस्तों, ये कहावत तो आपने सुनी ही होगी, समय से पहले और किस्मत से ज़्यादा कुछ नहीं मिलता। अमीरी, गरीबी, सुख, दुख, लेन देन, ये सब हमारी किस्मत पर ही निर्भर करता है। दोस्तों, यदि कहा जाए कि व्यक्ति के जीवन में जो उतार चढ़ाव आते हैं, सही गलत होता है, तो इसे किस्मत से जोड़ना गलत नहीं होगा। आज के समय में भले ही लोग आधुनिक जीवन जी रहे हों, लेकिन कहीं ना कहीं लोग हर चीज़ को किस्मत से जोड़कर देखते हैं। दोस्तों, हर व्यक्ति ये जानना चाहता है, ये जानने के लिए उत्सुक रहता है कि उनकी किस्मत में क्या लिखा है, उनके जीवन में अच्छा समय कब आएगा, भाग्य का उदय कब होगा। तो हम आपको जन्म कुंडली के लग्न के अनुसार बताने जा रहे हैं कि आपकी किस्मत का ताला कब खुलेगा, आपका भाग्योदय कब होगा, आपकी उम्र का कौन सा वो पड़ाव है जब आप माला माल हो जाएंगे, आपके पास हर सुख सुविधा, ऐश्वर्य, धन संपत्ति सब कुछ होगा। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं मकर राशि की। आपकी उम्र का कौन सा वो पड़ाव है जब आपको सफलता मिलती है, आप अपने जीवन में तरक्की की ऊंचाइयों को छूते हैं और जीवन में हर सुख ऐश्वर्य का आनंद उठाते हैं। दोस्तों, मकर राशि राशि मंडल की दसवीं राशि है, पृथ्वी तत्व है और शनि की राशि है। बेहद ही मेहनती होते हैं, नेतृत्व करने की अद्भुत क्षमता इनमें होती है। इनके स्वभाव में, इनके जो व्यक्तित्व में एक बहुत ही महत्वपूर्ण गुण होता है वो है ठहराव। बचपन में ये दुबले पतले और थोड़े से लापरवाह दिखेंगे, लेकिन फिर बाद में बहुत ही तेज़ी के साथ ये आगे बढ़ते हैं। घर परिवार की पूरी जिम्मेदारी अपने ऊपर उठा लेते हैं। इसके अलावा ये बहुत ही ज़्यादा हेल्थ कॉन्शियस होते हैं, खाने पीने का बहुत ध्यान रखते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, जिसकी वजह से ये काफ़ी उम्र तक, लंबी उम्र तक जवान दिखते हैं। इसके अलावा ये बहुत ही खर्चीले भी होते हैं। जब ये चाहते हैं कि कोई सुख सुविधा इनके पास हो तो ये फिर उसे पूरा करके ही दम लेते हैं। बहुत ही प्रैक्टिकल होते हैं, जो सामने हैं उसी को सच मानते हैं। मकर राशि त्याग और बलिदान की राशि है। अपने परिवार के प्रति पूरी तरह से समर्पित रहते हैं, उनकी जिम्मेदारियों का पूरा ख्याल रखते हैं, उनकी ज़रूरतों का ख्याल रखते हैं और अपनी जिम्मेदारियों को बहुत ही बखूबी ये निभाते हैं। मित्रों से भी अच्छे रिलेशन बनाकर रखते हैं। ईमानदार बहुत होते हैं, लेकिन थोड़े ज़िद्दी भी होते हैं। अपनी बात के पक्के होते हैं। एक बार किसी को ज़बान दे दी या कोई वादा कर दिया तो उसे पूरा ज़रूर करते हैं, कभी किसी का दिल नहीं दुखाते हैं। नौकरी इनके लिए सबसे ज़्यादा लाभदायक होती है। अनुसंधानकर्ता, पेट्रोलियम ठेकेदार, पेट्रोलियम पदार्थ ठेकेदार, गणितज्ञ, इन सारे क्षेत्रों में इन्हें बहुत ही ज़्यादा उपलब्धि हासिल होती है।
अगर इन्हें सफलता की सही उम्र पता हो तो ये उस समय में बहुत ज़्यादा मेहनत करके सफलता की ऊंचाइयों को छू सकते हैं, अपने करियर को नया मुकाम दे सकते हैं। दोस्तों, जन्म कुंडली में ही व्यक्ति के जीवन का पूरा खाका होता है। कुंडली में ग्रहों का शुभ होना तो आवश्यक है ही, साथ ही भाग्य से संबंधित ग्रहों का भी शुभ होना, उनकी दशा, महादशा, सही समय पर व्यक्ति की कुंडली में आना, ये सब भी व्यक्ति के जीवन पर बहुत ही ज़्यादा प्रभाव डालता है। दोस्तों, प्रत्येक व्यक्ति के जीवन में नौवें भाव को भाग्य स्थान माना गया है। तो इस भाव में जिस भी राशि का आधिपत्य होता है, उसी के अनुसार भाग्योदय का वर्ष तय किया जाता है। सभी ग्रहों के भाग्योदय के अलग अलग वर्ष होते हैं। जैसे सूर्य बाईसवें वर्ष में ही भाग्योदय कर देता है, चंद्रमा चौबीसवें वर्ष में और मंगल अट्ठाईसवें वर्ष में ही भाग्योदय कर देता है। बुध बत्तीसवें वर्ष में, गुरु सोलहवें वर्ष में, शुक्र पच्चीसवें वर्ष में, यानी विवाह के बाद, और शनि छत्तीसवें वर्ष में। यदि नवम भाव पर राहु और केतु की छाया हो तो बयालीसवें और चवालीसवें वर्ष में भाग्योदय होता है। ग्रह के अनुसार भाग्योदय वर्ष जानकर यदि आप विशेष कार्य की शुरुआत करते हैं तो आपको निश्चित तौर पर उस काम में सफलता मिलती है। पूरी मेहनत और लगन के साथ वो काम किया जाए तो जातक को उसकी मंजिल को हासिल करने से कोई भी नहीं रोक पाएगा। इसके अलावा नवम भाव के ग्रहों की शुभ स्थिति के लिए, उन्हें बलवान बनाए रखने के लिए जो उपाय आपको करने चाहिए, इस वीडियो के अंत में मैं आपको बताऊंगी, इसलिए वीडियो के अंत तक आप ज़रूर बने रहें। तो मकर राशि वालों की किस्मत का जो दरवाज़ा है वो 25, 33, 35 और 36 वर्ष की आयु में होता है। ये जो वर्ष हैं, ये जो समय है, आपके जीवन का ऐसा समय होता है जब आप अपनी जीवन का सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण काम करने के लिए आप तैयार होते हैं। इस समय में आप किस्मत के बहुत ही ज़्यादा धनी होते हैं। आपकी किस्मत इस समय में आपका बहुत ज़्यादा साथ देती है। इन सालों में आप हर तरह की सफलता बहुत ही आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। तो मकर राशि वाले जातक इन वर्षों में ज़रूर आजमाएं अपना भाग्य। पूरी मेहनत और लगन के साथ अपने काम के प्रति समर्पित हो जाएं तो निश्चित ही आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। साथ ही ग्रहों की शुभ स्थिति को बनाए रखने के लिए आप वीडियो में बताए गए उपायों को ज़रूर करें, जो कि मैं आपको अभी बताने जा रही हूँ। दोस्तों, आप अपनी राशि के स्वामी शनिदेव को प्रसन्न करने के लिए शनिवार के दिन हनुमान चालीसा का पाठ करें। सुंदरकांड का पाठ भी आप कर सकते हैं। इसके अलावा आप शनिवार के दिन काली चीज़ों का, काले तिल, काले कपड़े या काली वस्तुओं का आपको दान करना है। इसके अलावा आप काली चींटियों को भी जिमाएं, उन्हें काले तिल और उनमें गुड़ मिलाकर उन्हें आप जिमाएं, जो कि आपके लिए बेहद शुभ रहेगा।
तो दोस्तों, ये थी कुछ जानकारी मकर राशि के लिए और ऐसी ही और अधिक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। धन्यवाद।